नमस्कार, आप Bharat Live देख रहे हैं। आरजेडी के कुछ विधायक हमारे संपर्क में हैं, ये कहना था जेडीयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र Kushwaha का। आपको बता दें कि राघोपुर यात्रा के दौरान तेजस्वी यादव ने कह दिया कि आने वाले दो से तीन महीने में सरकार गिर जाएगी, चिंता मत कीजिए, आने वाले दो से तीन महीने में हमारी सरकार आ रही है। इन सभी तमाम खबरों के बीच उपेंद्र Kushwaha ने भी ये दावा कर दिया कि राजद के कुछ विधायक हमारे संपर्क में हैं, कांग्रेस के कुछ विधायक हमारे संपर्क में हैं, जिसके बाद Bihar में राजनीतिक ग-, सरगर्मी और भी तेज हो गई। आपको बता दें कि कांग्रेस ने अपने सभी विधायकों को दिल्ली बुला लिया, सदाकत आश्रम पटना में भी बैठकें हुई और कांग्रेस अपने विधायक को बचाने में लग गई, क्योंकि Bihar में लोजपा प्रकरण के बाद सभी पार्टियां कहीं ना कहीं डरी हुई है कि इनका कौन सा विधायक कब किस खेमे में चला जाए, इस बात को लेकर संशय बना रहता है। अब इस मामले में उपेंद्र Kushwaha ने एक बार फिर से दावा कर दिया है। आपको बता दें कि उपेंद्र Kushwaha आज से एक यात्रा निकाल रहे हैं, बगहा से वो यात्रा चलेगी और नीतीश कुमार के जो भी कार्यों हैं, नीतीश कुमार का जो वोट बैंक नीतीश कुमार से अलग होते जा रहा है, उन वोट बैंक को एकत्रित करने के लिए उन्होंने एक यात्रा निकाली है और इस यात्रा के दौरान वो सभी लोगों से मिलेंगे और नीतीश कुमार को मजबूत करने के लिए, Bihar में जेडीयू को नंबर वन पार्टी बनाने के लिए, सही देश के, देश में जेडीयू का नाम रोशन करने के लिए उन्होंने एक यात्रा निकाल दिया। आपको बता दें कि उपेंद्र Kushwaha कई बार ऐसे, ऐसा कहते हुए नजर आए थे कि जेडीयू को नंबर वन पार्टी बनाना ही हमारा लक्ष्य है। अब आपको बता दें कि इस मामले में उपेंद्र Kushwaha ने एक बड़ी बात कह दी है। उन्होंने कहा है कि जेडीयू, जेडीयू पार्टी के जितने भी लोग हैं वो सभी मिलकर काम कर रहे हैं और वहीं उन्होंने फिर से एक दावा कर दिया है कि राजद और कांग्रेस के कुछ विधायक हमारे संपर्क में हैं, इसमें सोचने वाली बात नहीं है, ये सही बात है कि उनके कुछ विधायक हमारे संपर्क में हैं। इन सभी बातों के पीछे उन्होंने राजद में जो कल हंगामा हुआ था, जगदानंद बाबू के इस्तीफे का जो खबरें चली थी, उन खबरों का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि किस तरीके से राजद में घमासान मचा हुआ है, ये आप सभी लोगों ने देखा है। राजद में रघुवंश बाबू और जगदा बाबू जैसे पुराने नेता, बुजुर्ग नेता, अ, जो अनुशासन में रहते हैं, उन नेताओं की कोई वैल्यू नहीं है। तो इस आधार पे उन्होंने कह दिया कि राजद और कांग्रेस के कई विधायक हमारे संपर्क में हैं, इसमें कोई सोचने वाली बात नहीं है। अब देखना ये होगा कि उन्होंने ये दावा दूसरी बार की है, तो क्या इस दावे के पीछे की हकीकत है, आने वाले समय में पता लग पाएगा। लेकिन आप बने रहिए हमारे साथ, हर खबर से हम आपको अपडेट करते रहेंगे।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।